Hello parents and welcome back to my channel Mom's Care with INDU. I hope कि इस फेस्टिव सीजन को आप लोग बहुत ही अच्छे से एंजॉय कर रहे हो, बट सेफली एंजॉय कर रहे हो घर पे रह के। आज हम एक बहुत ही कॉमन और बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक के ऊपर बात करेंगे, why baby cry. क्या आपने सोचा है कि बेबीज क्यों रोते होंगे? आज हम इसी बारे में बात करेंगे कि बेबीज क्यों रोते हैं और अगर बेबी रोए जा रहा है तो आप उसे कैसे शांत कर सकते हो, कैसे हैंडल कर सकते हो। एक बेबी बिना किसी वजह से नहीं रो सकता है, उसकी रोने की कोई ना कोई वजह तो ज़रूर होगा। हम बड़े जो है, हमारा जो भी फीलिंग्स है, हमारा अगर कोई प्रॉब्लम है, वो सब कुछ हम लोग एक्सप्रेस करते हैं बोलने के माध्यम से। हम बोल के बयां करते हैं कि हमें क्या प्रॉब्लम है, हमारी जो फीलिंग्स है वो सब कुछ हम बोल के बयां करते हैं। लेकिन बेबीज़ तो नहीं बोल सकते हैं, है ना। बेबीज़ के लिए रोना ही उनका लैंग्वेज होता है। बेबीज़ जो है उनका हर एक फीलिंग, हर एक प्रॉब्लम रोने के माध्यम से ही बयां करते हैं। तो इसलिए अगर बेबी रो रहा है तो उसके पीछे कोई ना कोई कारण, कोई ना कोई वजह तो ज़रूर होता है। कुछ लोग ऐसे बोलते हैं कि बेबी अगर रो रहा है तो रोने दीजिए, रोने से बेबी का जो चेस्ट है वो हार्ड होगा, बेबी का मन हार्ड होगा। मुझे पर्सनली ये लगता है कि ये बिल्कुल बकवास है। और वैसे भी जिसको आपने इतने दर्द सहन करके पैदा किया है, जिसको आप कोई भी दर्द नहीं देना चाहते हो, उसे आप ऐसे ही रोने दोगे? क्योंकि लोग बोलते हैं कि रोना अच्छा होता है, रोने के, रोने से उनका मन जो है वो हार्ड होता है। लोगों की बातें सुन के आप अपने बच्चों के रोने दोगे? मैं तो ऐसा बिल्कुल भी नहीं चाहूँगी कि बेबी रोते रहे, मेरी बेटी रोते रहे, क्योंकि लोग बोलते हैं कि रो-, रोना अच्छा होता है। उल्टा मुझे पर्सनली ये लगता है कि बेबी अगर रोए जाएगा तो उसका एनर्जी लॉस होगा, रोने से उसका जो स्किन है वो लाल पड़ जाता है, उसे भूख बहुत ज़्यादा लगेगी। मुझे उल्टा लगता है कि रोने से वो थक सकता है, उसे कोई ना कोई प्रॉब्लम ज़रूर है, इसीलिए वो रो रहा है। और मेरे पापा हमेशा यही कहते हैं कि बेटा अगर वो रो रहा है तो उसके पीछे कोई ना कोई वजह तो ज़रूर है, वरना वो बेवजह क्यों रोएगी। तो मैंने सोचना शुरू किया और ढूंढना शुरू किया कि क्या-क्या वजह हो सकता है बेबीज़ के रोने का। तो कुछ-कुछ वजह जो है मुझे पता चला है कि बेबीज़ क्यों रोते होंगे, मेरी बेटी क्यों रोती थी, और वो सारी वजह मैं आज आप लोगों के साथ शेयर करना चाहूँगी ताकि आप लोगों को भी हेल्प मिल जाए, आप लोगों को भी पता चल जाए कि आपका बेबी अगर रोता है तो आखिर क्यों रोता है, why baby cry. तो चलिए शुरू करते हैं। तो बेबी की रोने का सबसे पहला रीज़न हो सकता है हंगर, यानी कि भूख। हो सकता है कि बेबी को भूख लगा है इसलिए बेबी रो रहा है। न्यूबॉर्न बेबी को थोड़ी देर बाद बाद बार बार फीड कराना पड़ता है क्योंकि उनका पेट इतना सा होता है, ज़रा सा फीड करने पर ही भर जाता है। या फिर हो सकता है कि बेबी फीड करते करते सो गया है, उसका पेट पूरा नहीं भरा है, इसलिए वो फिर से फीड करना चाहता है। न्यूबॉर्न बेबी को बार बार फीड कराना पड़ता है, ये बिल्कुल नॉर्मल बात है। तो अगर बेबी रो रहा है और आप उसे फीड करा रहे हो और फीड करने के बाद वो हैप्पी हो गया है, शांत हो गया है, तो मतलब उसे भूख लगी थी और इसलिए वो रो रहा था।
तो बेबी की रोने का सबसे पहला और बहुत बड़ा और बहुत कॉमन रीज़न हो सकता है भूख। अगर बेबी को भूख लगी होगी तो बेबीज रोएंगे ही। बेबी की रोने की सेकेंड वजह हो सकता है बेबी का ओवर टायर्ड हो जाना। हो सकता है कि बेबी बहुत देर तक जगा हुआ है और बेबी टायर्ड हो गया है, उसे नींद आ रही है और इसलिए वो रोए जा रहा है। क्योंकि न्यूबॉर्न बेबीज़ को 18 से 20 घंटे सोना चाहिए और सोना उनके लिए बहुत अच्छा होता है, तो अगर वो ज़्यादा देर तक जगे हुए होंगे तो वो बहुत ज़्यादा टायर्ड हो जाते हैं, उन्हें नींद आती है और इस वजह से वो रोते रहते हैं। तो अगर बेबी बहुत देर तक जगा हुआ है और वो ओवर टायर्ड हो गया है, उसे नींद आ रही है और वो रोए जा रहा है, तो मतलब वो रोने के माध्यम से आपको ये बोल रहा है कि मम्मा मुझे नींद आ रही है, मुझे प्यार से आप सुला दो, मैं टायर्ड हूँ। तो ये भी एक बहुत बड़ी वजह हो सकता है बेबी की रोने का। बेबी की रोने की थर्ड वजह हो सकता है उसका क्लॉथिंग। हो सकता है कि बाहर बहुत गर्मी है और आपने बेबी को बहुत सारा कपड़ा पहना दिया है, उसे गर्मी लग रही है, अनकंफर्टेबल फील कर रहा है, इसलिए वो रो रहा है। या फिर बहुत ठंड है और उसे जितना कपड़े चाहिए उतना आपने उसे नहीं पहनाया है, उसे ठंड लग रही है, इसलिए वो रो रहा है। तो ये भी रोने की एक बहुत बड़ी वजह हो सकता है। या फिर आपने बेबी को जो कपड़ा पहनाया है वो बहुत टाइट है, बेबी को बहुत अनकंफर्टेबल फील हो रहा है टाइट कपड़े की वजह से, इसके वजह से भी बेबी रो सकता है। या फिर आपने बेबी को कोई ऐसा कपड़ा पहनाया है जो शायद सिंथेटिक का हो, जिस वजह से बेबी की स्किन में कोई इरिटेशन हो रही है, तो इसके लिए भी बेबीज रो सकते हैं। बेबी की रोने की एक बहुत बड़ी वजह हो सकता है बेबी का क्लॉथिंग। तो इसीलिए बेबी को बिल्कुल लाइट और कॉटन का कपड़ा ही पहनाना चाहिए। बेबी की रोने की फोर्थ वजह हो सकता है बेबी का डर्टी डायपर या फिर हेवी डायपर। ये मेरे साथ बहुत हुआ है। मम्मा बहुत रोती रहती थी, मैं उसको शांत कराने की कोशिश करती थी, लेकिन मेरी डायपर की तरफ ध्यान ही नहीं जाता था। तो जब ध्यान जाता था तब मैंने ऑलवेज़ देखा है कि उसका डायपर या तो हैवी हो गया है या फिर डर्टी है और इस वजह से वो रो रही है। मम्मा के डायपर में अगर इतना सा भी उसने पॉटी कर दिया, ज़रा सा भी अगर उसने पॉटी कर दिया, तो वो तुरंत चेंज करना पड़ता था, वरना वो रोती रहती थी, रोती रहती थी। तो जब मुझे पता चल गया कि हाँ उसकी रोने की वजह ये डायपर हो सकता है, तो जब भी वो रोती थी मैं सबसे पहले उसका डायपर चेक करती थी। तो मैं देखती थी कि हाँ उसका डायपर गंदा हो गया है, इसीलिए वो रोए जा रही है। और मम्मम का एक हैबिट तब भी था और आज भी है, अगर उसने डायपर में इतना सा भी पॉटी कर दिया, ज़रा सा भी अगर पॉटी कर दिया, तो वो डायपर मुझे तुरंत चेंज करना पड़ेगा। अगर वो डायपर मैंने चेंज नहीं किया तो वो रोए जाएगी, रोए जाएगी। तो इसलिए बेबी की रोने का एक बहुत बड़ी वजह हो सकता है बेबी का डर्टी डायपर या हैवी डायपर।
न्यूबॉर्न बेबीज की रोने का फिफ्थ वजह हो सकता है colic. First few months, first तीन चार महीने बेबीज कॉलिक की वजह से भी रोते हैं। अगर आपका बेबी कंटिन्यू दो तीन घंटे तक रोए जा रहा है, आप उसे शांत कराने की कोशिश कर रहे हो लेकिन फिर भी वो चुप नहीं हो रहा है, वो रोए जा रहा है, तो हो सकता है कि बेबी को कॉलिक पेन हो रहा है और इसलिए वो रो रहा है। तो अगर आपका बेबी कॉलिक की वजह से रो रहा है तो आप उसके लिए कोई होम रेमेडी अपना सकते हो। कॉलिक की क्या क्या होम रेमेडीज़ है वो भी मैंने आप लोगों के साथ डिस्कस किया है इस वीडियो में। आप ये वीडियो देख सकते हो। इस वीडियो में मैंने डिटेल में बोला है कि अगर आपका बेबी कॉलिक की वजह से रोता है तो कॉलिक पेन को कम करने के लिए या कॉलिक से थोड़ा बहुत रिलीफ पाने के लिए आप क्या क्या होम रेमेडी अपना सकते हो। इस वीडियो का लिंक भी आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिलेगा और ऊपर आई बटन में क्लिक करके भी आप ये वीडियो देख सकते हो। बेबीज़ की रोने की कोई पेनफुल कॉजेज भी हो सकता है, जैसे कि ईयर एक यानी कि कान में दर्द, या फिर माउथ अल्सर, या फिर रॉ डायपर रैश, इन सब की वजह से भी बेबीज़ रो सकते हैं। या फिर बेबी को शायद किसी चीज़ से कोई प्रॉब्लम हो रही है, इरिटेशन हो रही है, इस वजह से भी बेबीज़ रो सकते हैं। जैसे कि बेबीज़ की आँख में शायद कुछ चला गया है, इस वजह से भी बेबीज़ रो सकते हैं। बेबीज़ इरिटेट हो जाते हैं अगर उनके आँख में कुछ चला गया तो। बेबीज़ क्या, हम सब इरिटेट हो जाते हैं अगर हमारे आँख में कुछ चला जाता है तो। तो इस बात का भी हमें ध्यान रखना चाहिए। या फिर बेबी के स्किन में कोई इसी तरह की इरिटेशन हो रही है सिंथेटिक कपड़े पहना के की वजह से, या फिर हमने शायद बेबी के स्किन को बहुत ज़्यादा रब कर दिया है बेबी को पोंछते वक्त, तो इसलिए भी बेबी का स्किन इरिटेट हो सकता है, इसलिए भी बेबीज़ रो सकते हैं। बेबीज़ का जब टीदिंग होता है तब गम पेन की वजह से भी बेबीज़ बहुत रोते हैं, तो ये भी एक वजह हो सकता है। या फिर ज़रा सा हल्का बुखार हो गया है शायद बेबी को, हमें समझ में नहीं आ रहा है, या फिर कोई भी और प्रॉब्लम होगा तो ही बेबीज़ रोएंगे। बेबीज़ बिना वजह बिल्कुल भी नहीं रोएंगे, कोई ना कोई वजह तो बेबीज़ की रोने के पीछे होता ही है। बेबीज़ की एक रोने की बहुत बड़ी वजह हो सकता है कैफीन। कैफीन की वजह से बेबीज़ की नींद पे इफेक्ट पड़ता है और जिस वजह से बेबीज़ बहुत रोते हैं। अब आप शायद ये सोच रहे होंगे कि कैफीन की वजह से बेबीज़ कैसे रोते होंगे, बेबीज़ थोड़ी कैफीन लेते हैं, बट शायद आप लेते होंगे। As a breast feeding mother आप जो भी खाते हो वही ब्रेस्ट मिल्क के थ्रू आपके बेबी तक पहुंचता है। तो as a breast feeding mother अगर आप टी, कॉफ़ी या चॉकलेट जैसी कोई भी चीज़ कंज्यूम करेंगे जिसमें कैफीन होता है तो वो आपकी ब्रेस्ट मिल्क के थ्रू आपकी बेबी तक जाएगा, जो बेबी की नींद में इफेक्ट करेगा और जिस वजह से बेबीज रोएंगे। तो as a breast feeding mother आपको ये सारी चीज़ें अवॉइड करनी चाहिए। ऐसे ही कुछ और भी चीज़ें हैं जो एक ब्रेस्ट फीडिंग मदर को नहीं खाना चाहिए, नहीं कंज्यूम करना चाहिए, और वो क्या है वो सब कुछ आप ये वीडियो में देख सकते हो। इस वीडियो का लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिलेगा और ऊपर आई बटन में क्लिक करके भी आप ये वीडियो देख सकते हो। इस वीडियो में मैंने डिटेल में डिस्कस किया है कि एक ब्रेस्ट फीडिंग मदर को क्या-क्या नहीं खाना चाहिए, क्या-क्या अवॉइड करना चाहिए। I am sure कि इस वीडियो से आपको बहुत हेल्प मिल जाएगा।
बेबीज़ की रोने की एक बहुत बड़ी वजह हो सकता है बेबी को बर्प ना करवाना। बेबीज़ जब फीड करते हैं तब उनके पेट में एक्स्ट्रा एयर चला जाता है, जो बाहर निकालना बहुत इंपॉर्टेंट है। हम जब बेबी को बर्प करवाते हैं तब डकार के द्वारा वो एक्स्ट्रा एयर जो है वो बाहर आ जाता है। बट अगर हम बेबी को बर्प नहीं करवाएंगे तो वो एयर पेट में ही रह जाएगा, जिससे बेबी को गैस हो सकता है, कॉलिक पेन हो सकता है और जिस वजह से बेबीज़ बहुत रोते हैं। तो इसलिए बेबी को हर फीड के बाद बर्प करवाना बहुत इंपॉर्टेंट है। और फीड के बाद ही क्यों, फीड के बीच में भी थोड़ी देर रुक के बेबी को बर्प करवाना चाहिए ताकि बेबी के पेट का जो एक्स्ट्रा एयर है वो बाहर आ जाए और बेबी रिलैक्स करके फिर से फीड कर सके। नेक्स्ट, ओवर फीडिंग भी एक बहुत बड़ी वजह हो सकता है बेबीज़ की रोने का। हम बड़े भी जिस दिन ज़्यादा खा लेते हैं हम भी बहुत अनकंफर्टेबल फील करते हैं और हम लोग वॉक पे चले जाते हैं ताकि हम थोड़ा रिलैक्स फील कर सकें क्योंकि हमने ज़्यादा खा लिया है। बट बेबीज़ तो वॉक पे नहीं जा सकते हैं ना, बेबीज़ के लिए रोने के अलावा और कोई ऑप्शन ही नहीं है। तो बेबीज़ बहुत रोते रहते हैं अगर वो ओवरफीड हो जाते हैं तो। तो बेबीज़ की रोने का एक बड़ी वजह ओवरफीडिंग भी हो सकती है। एंड लास्ट, बेबीज़ कभी-कभी अटेंशन पाने के लिए भी रोते हैं। हो सकता है कि आपने उसे बहुत देर तक अटेंशन नहीं दिया है, वो, आपने उसके साथ बहुत देर तक बातें नहीं किया है, वो लोनली फील कर रहा है, तो भी बेबीज़ रोते हैं। कभी-कभी बेबीज़ माँ के पास जाने के लिए भी रोते हैं क्योंकि माँ को वो सबसे ज़्यादा ट्रस्ट करते हैं, तो इसीलिए वो माँ के पास जाने के लिए रोते हैं, माँ का टच पाने के लिए रोते हैं। न्यूबॉर्न बेबीज़ के साथ ऐसा होता है कि माँ अगर आसपास ना हो तो भी वो रोते हैं। तो ये भी एक वजह हो सकता है बेबीज़ की रोने का कि उन्हें शायद अटेंशन चाहिए होगा, उन्हें शायद चाहिए होगा कि आप उसके साथ बातें करो, उसके साथ खेलो, उसके साथ टाइम स्पेंड करो। अगर ऐसा नहीं होगा तो वो रोएंगे, या तो फिर अगर उसकी माँ आसपास नहीं होगा या फिर माँ का टच नहीं मिला हुआ बहुत देर तक तो भी बेबीज़ रोते हैं। तो ये भी एक बहुत बड़ी वजह हो सकता है बेबीज़ की रोने की। तो बस जैसा कि मैंने कहा कि बेबीज़ बिना वजह नहीं रोते हैं, उनके रोने के पीछे कोई ना कोई वजह तो ज़रूर होता है। इतनी सारी वजह हो सकता है उनकी रोने के पीछे। आपके बेबी क्यों रोते हैं उसके पीछे की वजह आपको खुद जानना होगा और उस हिसाब से आपको बेबी को शांत कराने की कोशिश करनी चाहिए। तो जुड़े रहिए मेरे चैनल के साथ। इस वीडियो के नीचे जो लाल सब्सक्राइब बटन है उसे क्लिक कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए ताकि आप मेरा कोई भी वीडियो मिस ना करो। सब्सक्राइब बटन के पास जो बेल आइकन है उसे भी क्लिक कर दीजिए ताकि मैं जब भी आप लोगों के लिए कोई नया वीडियो लाऊं उसका नोटिफिकेशन आप तक पहुंच जाए और आप मेरा कोई भी वीडियो मिस ना करो। अगर ये वीडियो आप लोगों को अच्छा लगा है तो लाइक कर दीजिए और इस वीडियो को सबके साथ शेयर ज़रूर कर दीजिए। Thank you for watching.
आओ ना, आओ ना, आओ ना। Two, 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 two.